हे गाइस, स्वागत है आपका Medicaljankari यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cipro cf plus skin cream के बारे में। ये हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया था कि सर इसके बारे में हमें जानकारी दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स में समझते हैं कि cipro cf plus cream actual में है क्या, क्या इसका यूजेज होता है, किस कंडीशन में इसको यूज़ करवाया जा सकता है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और लोगों को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा ताकि और लोगों को भी इसके बारे में अच्छे से जानकारी मिल पाए। cipro cf plus cream दोस्तों एक जेनरिक क्रीम है, 50 से 60 रुपए की अराउंड ये क्रीम देखने को मिल जाती है। इसमें आपको इंग्रेडिएंट देखने को मिल जाते हैं जैसे कि ciprofloxacin, clotrimazole, neomycin and fluoroquinolone, इसीलिए इसका नाम cipro cf plus रखा गया है। अब इसमें सिप्रोफ्लॉक्सिन जो होता है एक एंटीबायोटिक होता है, यानी घाव को भरने में मदद करता है या कहीं तो इन्फेक्टिव पर्सन के इन्फेक्टिव घाव को क्लीन करने में मदद करता है। साथ ही साथ इसमें क्लोट्रिमाजोल है जो एंटी फंगल सॉल्ट है, एंटी बैक्टीरियल इंग्रेडिएंट्स होता है, और नियोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है जो घाव को भरने के साथ साथ जैसे कि घाव में इन्फेक्टिव हो गया है या किसी प्रकार से प्रॉब्लम हो गई तो उसको भी सही करने में मदद करता है। और जिसमें फ्लूक्विनोलोन होता है कि एस्ट्रॉयड होता है, कॉर्टिको एस्ट्रॉयड होता है जो स्किन में होने वाले स्वेलिंग को, रेडनेस को या जलन को रोकने में मदद करता है। और ज़्यादातर साल्ट इसीलिए भी दिया जाता है ताकि ये दवाएं जो होती है आपस में रिएक्शन ना करें या पेशेंट को किसी तरीके से प्रॉब्लम ना हो। अब ये जो साल्ट आए हैं इसमें ये नए वाले साल्ट देखने को मिल गए हैं, लेकिन जो पुराने क्रीम में cipro cf plus cream में देखने को मिल जाते थे वो थे ciprofloxacin, clotrimazole, zinc and fluoroquinolone. अब क्रीम तो दोस्तों वही नाम वही रहता है, लेकिन साल्ट जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आते रहते हैं। जब क्रीम का नाम दोस्तों मार्केट में बन जाता है तो क्रीम साल्ट जो होते हैं हटाने शुरू कर देते हैं, लेकिन लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है, वो सिर्फ और सिर्फ नाम देखकर ही खरीदारी करते रहते हैं। अब इसके यूजेस के बारे में बात कर लेते हैं तो इचिंग के लिए इसको यूज़ किया जा सकता है, स्वेलिंग के लिए इसको यूज़ करवाया जा सकता है, यानी कहीं पर अगर आपको चोट लगी है, सूजन आ रही है, खुजली हो रही है, खुजली की वजह से वहाँ पर रेडनेस आ गई है, सूजन आ गई है, तो भी इसको यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि एक एस्ट्रॉयड क्रीम भी इसमें कॉम्बिनेशन के साथ देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने में भी मदद करता है, यानी अगर किसी का घाव लग गया है, किसी को चोट लग गई है, सूजन आ रही है, तो उसके घाव को भरने में काफ़ी तरीके से काम करेगा। घाव भरने के लिए भी उपयोगी होता है। किसी भी तरीके का घाव हो, यानी कहीं पर कट लग गया हो या पत्थर से छिल गया हो या किसी लोहे के रॉड से कट गया हो या रगड़ आ गई हो, क्योंकि साथ ही साथ इसमें सिप्रोफ्लॉक्सिन एंड नियोमाइसिन जैसे इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं जो घाव को तुरंत ही भर देते हैं और इन्फेक्टिव नहीं होने देते हैं। इसके साथ साथ इसमें क्लोट्रिमाजोल का कॉम्बिनेशन है तो ये फंगल इन्फेक्शन में भी उपयोगी साबित हो सकता है, जैसे कि जॉकीज का फंगल होना, प्राइवेट पार्ट्स में फंगल होना, दाद होना, खुजली होना, आपका।
कहीं पर भी फंगस लग जाता है, बालों में सोराइसिस का प्रॉब्लम होता है, हेयर फंगल हो रहा है, फेस पे फंगल हो रहा है, वैसे तो इसमें एस्ट्रॉयड है तो फेस पे इसको अप्लाई नहीं किया जा सकता है, लेकिन आप इसको फंगल की कंडीशन में किसी प्रकार का फंगल हो तो आप इजीली इसको यूज़ कर पाएंगे। साथ ही साथ फोड़े फुंसी में भी इसको यूज़ करवाया जा सकता है। एक्ने हो गया, पिंपल्स हो गया और बॉडी में होने वाले एक्ने पिंपल्स की यहाँ पर बात हो रही है। फेस पे किसी से आप इसको अप्लाई ना ही करें तो ही बेटर होगा। और जलने के घाव के लिए, यानी अगर कहीं पर जल गया है, घाव हो गया तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। कटने की वजह से घाव में भी इसका उपयोग किया जा सकता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। इसमें आपको रेडनेस होना, जलन होना या स्वेलिंग आना या रिएक्शन होना जैसे अगर साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं तो क्रीम को बंद कर दीजिएगा। रिएक्शन होने के तो बहुत ही कम चांसेस होते हैं क्योंकि इसमें एस्ट्रॉयड इन्होंने कॉम्बिनेशन के साथ डाल ही रखा है ताकि किसी प्रकार से आपको रिएक्शन ना मिले या रेडनेस या स्वेलिंग देखने को ना ही मिले। डोजेज होता है इसका दिन में दो से तीन बार तक इसको अप्लाई किया जा सकता है। लगभग एक हफ्ते तक ही आपको इसको यूज़ करना है। अगर आपको इसका रिजल्ट अच्छे से नहीं मिलता है या कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो इस क्रीम को आगे यूज़ ना करें। जब तक आपको डॉक्टर रिकमेंड करें तब तक आगे इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए। दिन में दो बार अपने हाथों को क्लीन करें और इफेक्टिव एरिया में ही आपने इसको अप्लाई करना है। कहीं पर भी इसको इंटरनली यूज़ नहीं करना है, यानी म्यूकस मेम्ब्रेन में या आंखों में, मुंह में गलती से भी ये नहीं जाना चाहिए, जिससे आपको साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। अब इसका जो कहाँ पर इसको अप्लाई आपने नहीं करना है बिल्कुल ही। अगर आपको ciprofloxacin के साथ या नियोमाइसिन जैसे किसी भी इंग्रेडिएंट से इसको एलर्जी होती है तो इस क्रीम को यूज़ नहीं किया जा सकता है, उससे आपको रिएक्शन जैसी कंडीशनें हो सकती है। साथ ही साथ ciprofloxacin से काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन देखने को मिल सकते हैं। अब इसमें एस्ट्रॉयड है तो रिएक्शन कम ही होते हैं, लेकिन सिप्रो के साइड इफेक्ट जो होते हैं रिएक्शन बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं बॉडी में। अब इसके साथ साथ ही ज़्यादा जैसे जल गया है तो भी इस क्रीम को अप्लाई नहीं करना है, मतलब अगर थर्ड डिग्री फोर्थ डिग्री तक जल गया है तो इस क्रीम को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। प्रिकॉशन की बात करें तो बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए। दो तीन तीन साल से छोटे बच्चों को इसको यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि स्किन जो होती है उनकी काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती है। अब इसमें कई प्रकार के एंटीबायोटिक, एंटी फंगल है और साथ ही साथ एस्ट्रॉयड दिए गए हैं जो प्रॉब्लम कर सकते हैं। प्रेगनेंसी में भी इसका यूज़ नहीं करते हैं, इंटरनली पार्ट्स में बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता है। लेकिन अगर किसी के वजाइना में या पेनिस के अगल बगल में बाहरी तरफ में कहीं पर खुजली हो रही है, कैंडिडिआसिस हो रहा है जिसको खमीर संक्रमण भी कहते हैं, तो वहाँ पर इस क्रीम को लगाया जा सकता है। तो गाइज़ ये था कुछ सिप्रो प्लस क्रीम के बारे में पूरी जानकारी है। हमारे व्यूअर ने एक कमेंट किया था कि सर इसके बारे में जानकारी दीजिएगा। अगर आपके भी कुछ क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। पर्सनल मैसेज के लिए इंस्टाग्राम और फेसबुक पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा आपको। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि हमें भी अच्छे से मोटिवेशन मिले और लोगों को भी जानकारी दे पाएँ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ और एक अच्छी जानकारी के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.